पूरू मंत्री विपुल गोईल ने नीजी संस्ताओं के साथ मिलकर कोरोना वाइरस को खत्म करने की मोहिम चालू की है संस्ता की टीम घर-घर जाकर सेनिटाइजर का छिड़काओ कर रही है पूरू मंत्री विपुल गोईल का कहना है कि करोना वाइरस से डरने की जरूरत नहीं है बलकि इससे बचाओ की जरूरत है जहां एक तरफ हर्याना सरकार ने भी इसको महामारी गोशित कर दिया है और सरकार हर समभो प्रयास कर रही है इस करोना वाइरस से निपटने के लिए तो हमारा भी दायुत बनता है कि सरकार द्वारा बताई गई गाइडलाइन का पालन करे और इससे घबराये नहीं एक नीजी संस्ता इससे निपटने के लिए सामने आई है जो घर घर जाकर सेनिटाइज करेगी और मैं लोगों से अपील करूँगा कि इतने सेनिटाइजर की मुहिम से जुड़े दिखाई दे रहा ये नजारा फर्दाबाद शेतर का है जहां पर एक नीजी संस्ता द्वारा घर घर जाकर और पब्लिक अस्थानों को चुनने का बीड़ा उठाया गया है इस मुहिम में पूर मंत्री विपुल गोयल ने वी लोगों को जोड़ने की अपील की है उन्होंने कहा है कि कुरोना से घवराने की जरुत नहीं है बलकि हमें ततर्गता अपनानी चाहिए अजय को एक तो अंप्लायमेंट भी दे रहे हैं लोगों को जो अंप्लायमेंट है उसको पे करने के लिए जो हम सार और चार्ज कर जो लड़कों करें है इसमय हमें वह बांड़ियों के अंदर भी किया जाएगा और पृती गाड़ी भी सार गा लिया जाएगा किसी ने गाड़ी में कराना है, किसी ने किसी फ्लोर पे कराना है, शौर बेल अलगे हैं हमारे लिपुल गएल जी बूत्पुल मंत्री जवह है इन्होंने हमें मोटिवेट किया कोई करीदावाद के लिए आसा काम करें जो से आज तक जो फैल रही है, बिमारियां फैल रही है, उसको बैक्टिरिया बचाने के लिए कुस करो, तो हमने एक इनको मिश्चर सन्नी जी को हमने पता कि अभी यह पामलिम एक्सपर्ट हैं, तो हमने इनको इनको साथ हमारे संबंद हुआ, कि आप इसके बाद हमने यह अगरगर में अपने करोना वाइरस से बचाने के लिए कम से कम हमारा जो खर्चा है, खर्चे भी कम है हमारा जो उस पैसे हम गएन करेंगे, इंडिया एंजल मिशन के नाम से हम यह प्रोग्राम शुरू किया है, इससे सारे सारे पूरी फरीदवाद की जन्ता को साथ सब को होगा, इसमें शिर्फ सौर पर अम प्रती घर से साथ से लेंगे, और मैं समयत आता हूं सब की आपकी माद्यम से सब को अवेर हो जाएं और थोड़ा-थोड़ा सब का अपने अपने घर में भारे से बचाने के लिए स्प्रे कराएं कि करोना की जो स्थिकी करोना ने जिस त भरों को सेनिटाइजेशन करने के लिए एक मुहिम चलाने की बात किये हैं और लोगों को अवेर करने का काम सरकार भी कर रही है और हम सब लोगों का दाइत भी बनता है कि इससे घवराएं नहीं इससे जो जो प्राबलम आज पूरे विश्व के अंदर आई है इससे लड़ के लिए एक होम सेनिटाइजेशन की जो बात चली है इसमें एक संस्था जो आपके सामने भी आपने पूरी बात भी करी वो सामने आई है और ये लोग पूरे फरीदाबाद के अंदर इसे सेनिटाइज करके घरों को सेनिटाइज करके गाड़ियों को सेनिटाइज करके इस महामारी की रोख्थाम करना चाहते हैं तो मैं सभी लोगों से आप लोगों के माध्यम से अपील करूँगा कि इस जो यह सेनिटाइजेशन की जो महीमें इससे जुड़ें और अपने अपने घरों को अपने अपने गाडियों को और अपने आसपा सराउंडिंग्स को चाहे सर इस तीम को आगे बढ़ाएं जिससे कि हम इस वाइरस से लड़ सकें इस वाइरस से मुक्ति पासे बहुत बड़ी टीम इन लोगों ने वो करिया है चालिस टीम इन्होंने बनाई है एक दिन के अंदर एक टीम चालिस घरों को सेनिटाइज कर सकती है तो इसलिए जैसे होगा और यह लोग आगे भी और उस टीम को बढ़ाने के लिए तेयार हैं मैं समझता हूँ हर किसी वक्ति को precaution लेनी के यह इस काम को आगे बढ़ाना है